आज मैं कुछ basic question solve करने जा रहा हूं तो हमारा first question है The area of a field in the shape of a triangle with each side x meter is equal to the area of another triangular field having sides 50 meter, 70 meter and 80 meter The value of x is closest to प्रतेक भूजा x meter वाले एक त्रीकोणिये मैदान का शेत्रफल 50 meter, 70 meter, 80 meter भूजाओं वाले एक अन्य त्रीकोणिये मैदान के शेत्रफल के बराबर है x का मान कि इसके निकटतम है ये question तो ऐसे बहुत ही easy है but मैं इस question को किसी और purpose से solve कर रहा हूँ question है एक triangle है this is our triangle जो की equilateral triangle है तो हर एक side इसका x है और एक दूसरा triangle है जिसका side 50, 70 और 80 meter है और दोनों का area बोल रहा है कि equal है तो x का value क्या होगा तो इसमें कुछ नहीं करना है इसका area का formula होता है root 3 by 4 into side square ये होता है और इसके लिए हम लोग heroes formula लगाएंगे heroes formula लगाएंगे that is under root s into s minus a into s minus b into s minus c where s equal to a plus b plus c by 2 that is semi perimeter तो हम लोग solve करते हैं solve करेंगे तो क्या होगा ये हमारा solution है this is root 3 by 4 x square equal to under root s into s minus a into s minus b into s minus c s equal to 50 plus 70 plus 80 by 2 that is 70, 51, 20 plus 80 200 by 2 equal to 100 और equate करने पे x हमारा आता है under root 4000 that is 20 root 10 ये question मैं इसलिए डाला हूँ क्योंकि under root 10 का value generally लोग 3.1 तो याद रखते हैं लेकिन 3.1 अगर इसमें put किया जाए तो हमारा answer 6.62 point something आएगा जो कि options जी है लेकिन यहाँ पे जैसे ही हम लोग value 3.16 रखते हैं तो हमारा 63.2 cm answer आता है तो under root 10 का value हम लोग 3.1 न याद रखके 3.16 याद रखेंगे यानि की decimal के दो digit तक याद रखेंगे 3.16 इस अंडर root 10 ऐसा है कुछ important value है जिसको हम note down करेंगे that is root 10 इक्वल टू 3.16 यह भी हमने देखा उसी तरह से root 5 इक्वल टू 2.23 और दो log का value है log का भी कुछ important value है वो भी देख लेते हैं log 2 इक्वल टू 0.3010 और log 3 इक्वल टू 0.3771 यह भी हम लोग याद रखेंगे इसके साथ एक और basic value है that is e equal to 2.71 log का base कुछ नहीं दिया हुआ है तो हम लोग assume कर रहे है कि base 10 है log base 10 note down करेंगे इतना उसके बाद हम लोग solution यह रहा इसका answer है 63.20 cm इसे बस routine का value 3.16 होता है यह बताने के लिए बस मैंने यह question लिया था जो find the value of sec 8a into 10 10 10a plus 10 6a divided by 4 10 10 10a minus 10 6a तो इसको सबसे अच्छा solve करने का एक option है इसमें हम लोग क्या सोच सकते है basically इसमें हम लोग यह सोच सकते हैं कि यहाँ पे अगर 6a को 180 बना दिया जाए तो 10 वाला part 0 हो जाएगा यह दोनो 0 हो जाएगा और यह यह cancel हो जाएगा पूरा term क्योंकि 6a 180 हो जाएगा तो 10 180 0 उपर में बचेगा 10 10a और नीचे में 4 10 10a तो 10 10a से 10 10a cancel हो जाएगा तो 6a को 180 बनाना है तो हम लोग a equal to 30 degree इसमें value पूट कर देंगे तो 30 degree पूट करने पर क्या होगा 10 6a 0 यह भी 0 यानि कि यह पार्ट तो हमें दिखाई ही नहीं दे रहा है और 10 10a से 10 10a cancel out हो गया अब हमारा question सिर्फ बचा हुआ है question सिर्फ इतना बचा हुआ है कि सेक 8a divided by 4 तो हम लोग सेक 8a divided by 4 का value निकालेंगे सेक 8a यानि की 8 into 30 240 एक value 30 पूट किया है divided by 4 सेक 240 को लिखेंगे सेक 180 पलस 60 by 4 अब हम लोग इसका solution देखते हैं solve हो गया और option में value पूट करके देख लेंगे देखते हैं तो our solution is here यहाँ पे सेक 180 पलस 60 by 4 इस वाले part तक हम लोगोंने solve कर रखा है तो सेक 180 पलस theta सेक 180 पलस theta यह third quadrant में हो गया तो यह हमारा minus सेक theta हो गया तो minus 660 by 4 अब इसका value क्या होगा minus 660 by 4 सेक minus 660 minus 2 by 4 minus 1 by 2 अब हम लोग option देखेंगे सेक 4 यह सेक 120 यानि second quadrant में होगा तो यह हमेशा positive होगा तो यह तो कभी हो नहीं सकता है और cos 4 है यहाँ पे cos 4 है यानि cos 4 into 30 cos 120 that is minus half यह हो सकता है आगे भी option चेक कर लेते हैं और कोई option आ रहा है क्या यह तो एक आ रहा है और next option हम लोग चेक करते है 10 4 है that is 10 120 तो 120 10 90 पलस 30 यानि की cot 30 से related तो इसमें एक root 3 है आगा तो यह option भी गलत हो गया और 10 और next option है sign 2a sign 60 that is root 3 by 2 यह भी option हो गया तो हमारा अकेला option b part सही है तो b is our final answer that is cos 4a now we'll move to next question that is third third question is a circle is circumscribed on triangle ABC such that AB is the diameter of the circle if AB equal to 14 cm and CB equal to 12 cm and CT is perpendicular to AB then what is the length of BT ABC में एक व्रित इस प्रकार से परिव्रित है जिससे की AB व्रित का ब्यास है यदि AB equal to 14 cm है तथा CB equal to 12 cm है और CT AB पर लंब है तो BT की लंबाई कितनी है तो geometry का question है तो इसमें सबसे पहले हम लोग diagram draw करते हैं जिससे हमारा question easy हो जाता है इसमें लिखा है triangle ABC is there तो हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले हम लोग एक triangle draw करेंगे और वो circle के अंदर है triangle क्योंकि circle is circum circle ऐसे होगा ऐसे है हमारा circle और AB is diameter this is A this is B and this is C CT is perpendicular on AB this is T और इसका diameter AB दिया हुआ है 14 तो इसका radius क्या होगा sorry diagram erase हो गया हम लोग फिर से diagram draw करेंगे तो this is our circle and this is diameter AB and this is C and this is perpendicular T diagram को हम लोग finally देखेंगे next page में जो की already मैंने save करके रख लिया है this is our solution यह हमारा diagram है इसमे AB diameter है और CT perpendicular है और diameter AB equal to 14 cm दिया हुआ है तो AO equal to OB equal to 7 होगा और सबसे पहले इसमें क्या करना है कि O से T यानि OT को हम लोग कुछ assume कर लेता है that is X तो हमारा BT क्या हो जागा BT equal to 7 plus X figure में देखते जाएंगे समझ में आता जाएगा BT equal to 7 plus X यह हमारा BT हो गया और same 80 होगा 7 minus X यानि कि OA minus OT equal to AT और हमें क्या X का value पता करना है तो इसमें क्या कर सकते हैं कि CT हम लोग देख पा रहे हैं कि CT दोनों ट्रेंगल में common है तो Pythagoras formula यूज़ करके we will find CT square in respective triangle that is B TC and AT C और दोनों CT square को relate कर देंगे तो हमने triangle ACT में CT square find किया और similarly triangle BCT में CT square find किया और हम दोनों CT square को equate कर दिये that is पहले वाले triangle में जो CT square find किया और दूसरे वाले triangle में जो CT square find किया ये दोनों value equal होगा और हमारे पास BC का value है BC का value दिया हुआ 12 तो BC square 144 और BT हम लोग निकाल चुके 7 plus X SZ 14 है that is given there and 80 87 हम लोग उपर से value substitute कर देंगे इसमें सारा कुछ तो हमारा X का value आ जाता है 23 by 7 ये रहा हमारा diagram 80 equal to 7 minus X ये हमारा 80 का value है 80 square ये हो गया ठीक है इतना और AC AC कहां से निकालेंगे AC का value होगा 10 square minus 10 square यानि कि 14 square minus 12 square यानि कि 196 minus 144 this is our AC 196 minus 144 and this is our 80 7 minus X to the whole square और दोनों को equate करेंगे तो हमारा X का value आएगा 23 by 7 बट question में हमारा X नहीं पूछा है question में क्या पूछ रहा है question में पूछ रहा है कि what is the value of BT तो we have to find value of BT यानि कि 7 plus X BT equal to 7 plus X तो हमें BT का value find करना है तो BT equal to 7 plus X 7 plus 23 by 7 that is 72 by 7 that's all for this question then we will move for solution आप लोग note डाउन कर सकते है this is our solution now we are moving for next question that is fourth what is given in fourth question in a triangle ABC AB plus BC equal to 22 cm a point P is on side AC if AC equal to 12 cm then calculate the smallest value of BP and value should be in integer it is given it is given value should be in integer त्री भूज ABC में AB plus BC equal to 22 cm है P बिन्दू भूजा AC पर स्थित है यदि AC equal to 12 cm है तो BP की नियुनतम लंबाई क्या होगी इसमें हमसे पूछा है नियुनतम value a smallest value triangle में अगर smallest और largest का जब बात होता है तो इसमें एक ही चीज याद आना चाहिए that is sum of any two side is greater than third side and difference of any two side should be less than third side that is a minus c is smaller than b smaller than a plus c a b c किसी को ही मान सकते है किसी भी side को मान सकते है तो ये हम इस मेथड को यूज करके हम लोग question को solve करेंगे now we'll move for solution now we'll move for solution yeah this is our diagram and we'll look in triangle a,b,p in triangle a,b,p this is our triangle in this triangle this is the largest side so x will be less than m plus c ac को यहाँ पे b,p perpendicular है तो break कर लिया है m और n में a के सामने वाला side a और c का सामने वाला side a small c तो यहाँ पे हम नोट करेंगे x in this triangle x should be less than m plus c and smaller than c minus m इसको actually c minus m लिखना चाहिए क्योंकि बड़ा side is c and x is greater than c minus m and smaller than c plus m similarly in triangle b p c a is our largest side that is hypotenuse in this x will be greater than n minus a and x will be smaller than n plus a and now we'll this is our first equation and this is our second equation with the help of these two equation we'll find our result what we'll do for this we'll add these two equations we'll add these two equations how we'll add we'll add this part to this part and this part to this part and this part to this part so this is our final conclusion and a plus c that is ab plus bc is given that a plus c value of a plus c is given in question and m plus n is the nothing but ac that is also given and this is also given this is also given so we will find x x is between 5 and 17 x is between 5 and 17 x is between 5 and 17 yarni ki x ka possible value 5 or 17 ke beech me hai तो हम option देखेंगे 5 और 17 के बीच में one and only option is six that will be answer ये question इसलिए था क्योंकि question में पता ही नहीं चल पाता है कि ये वाला identity कभ यूज कर जाते हैं और solve करना है ये हमें पता ही नहीं चल पाता है कि ये वाला identity कभ यूज करना है तो question में जब भी हो triangle में minimum और maximum side का ऐसा कुछ value से related हो तो हम ये identity एक वार यूज करके देखेंगे so our next question is ये हम इसका थर्ड का solution note down करेंगे अब और our next question is a walks along the diagonal of a rectangle with a speed 52 meter per minute and cross in 15 seconds and b walks along the sides of rectangle with a speed 68 meter per minute and reach the same point at same time find the area of rectangle एक किसी आयताकार मैदान को उसके विकर्ण के अनुदीश 52 meter per minute की चाल से चल कर 15 seconds में पार करता है तथा भी इस मैदान को उसकी भूजाओं के अनुदीश 68 meter per minute की चाल चल कर उतने ही समय में पार करता है तो मैदान का ख्यत्रफल ग्याद करें तो इस question में बस इतना सा बताया गया है कि एक ऐसा rectangular field है that is A, B, C और D A जो है यहां से यहां चला जाता है D to B diagonally और B जो है B to D जाता है बट D से A जाता है और फिर A से B जाता है ऐसे और A ऐसे जाता है और दोनों का time सेम लगता है तो इस question को कैसे solve करेंगे दोनों का सबसे पहले देखेंगे कि दोनों 15 second में पार करता है तो देखेंगे यह data दिया हुआ है एक minute में 52 meter जाता है यानि कि 60 second में 52 meter जाता है और इसको time लगता है 15 second तो 15 second में कितना जाएगा 60 divided by 4 किये तो 52 divided by 4 करेंगे तो 13 meter जाएगा यानि कि BD 13 meter है और BD 13 meter है और यह triangle जो दिखरा है ADB इसमें A 90 degree है तो हमारे दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि एक possible value 5 and 12 होता है बट यह confirm नहीं है अब ही confirm नहीं है कि यह 5 12 होगा बट होता है एक value तो अभी हम इसको erase करते हैं बट क्लिक करना चाहिए अब हम क्या देखेंगे अब हम देखेंगे कि B जो है B कितना meter जाता है यह same time में B जो है 68 meter जाता है 60 seconds में 60 seconds में 68 meter तो same time यानि 15 seconds में कितना meter जाएगा 17 meter यानि कि B D से A जाता है और A से B जाता है दुसरा वाला लड़का 17 यानि कि यह confirm है कि यह distance 5 और यह distance 12 होगा तो इसमें पूछ क्या रहा है इसमें पूछ रहा है इतना से conclusion हमारा इतना निकला कि यह rectangle है और यह diagonal है that is 13 this is 5 this is 12 अब पूछ क्या रहा है पूछ क्या रहा है मैदान का शेक्त्रफल तो area equal to length into breath that is 5 into 12 that is 60 this is our answer और जिन को समझ में नहीं आया वो no down कर लेंगे solution और समझने का प्रयास करेंगे समझ में आयेगा this is our solution in 60 seconds this is for a y a this is for y b alongside and along diagonal this is 13 and this is 17 that is 5 and 12 sum of 5 and 12 is 17 so this is our answer 60 meter square try करेंगे समझने का आयेगा समझ में now we will move for next question that is 6th in this question what is given if a equal to under root पूरा under root में है under root 10 plus 1 minus this is our first part and this is our second part under root under root 10 minus 1 तो we have to find approximate value of 2 by a square यदि a equal to itna then 2 by a square will be what we have to find this तो इसमें कुछ नहीं करना we have to simply square both the sides यानि कि दोनों side square कर देंगे तो यह a square का value हमें पता चल जाएगा और इस वाले a square को यहां पे substitute कर देंगे तो हमारा value आ जाएगा तो how we will do it we will look for solution this is our a we have a square तो a square किया हमने तो under root 10 plus 1 plus a square plus b square minus 2ab 2 into a into b a है root 10 plus 1 और b है root 10 minus 1 तो a plus b a minus b a plus b into a minus b होता है a square minus b square a plus b into a minus b equal to a square minus b square तो यह हम use करेंगे तो क्या आता है यह हम use हमने use किया तो हमारा क्या आया a square equal to this और minus 1 plus 1 cancel out हो गया solve करके 2 root 10 minus 6 और हमने अभी बोला root 10 का value होता है 3.16 तो 2 into 3.16 minus 6 that is .32 और हमें value बताना है 2 by a square तो a square का value आगया 0.32 by 0.32 याने की 200 by 16 याने की 50 by 4 याने की 25 by 200 by 200 by sorry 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 calculation mistake 200 by 32 not 16 तो 54 जा 32 8 4 54 जा 200 and 8 4 जा 32 one more time 25 जा 50 and 4 जा 8 याने की 25 by 4 that is 6 integer 1 by 4 याने की 6.25 that is nearest value not exact value तो हम देखेंगे option देखेंगे because this is our nearest value तो हमारा answer होगा that is nearest to 6.25 is 6.16 this is our nearest value और और nearest value question ने पूछ के हो रहा है क्योंकि root 10 का जो value हम लेते हैं 3.16 यह exact नहीं होता यह exact नहीं होता है यह nearest होता है तो पूछा भी है nearest value इसमें इसमें exact value नहीं पूछ रहा है नो वील मूव फर नेक्स्ट क्वेस्टन और जिनको solution नोट करना है वो और सोली है यह भी नहीं होता है यह वो दोछ्ट यह सिझा a triangle ABC where OA equal to OC equal to AB, angle ABC equal to 12X, angle OAC equal to 3X and angle OCB equal to 2X. Calculate the value of X. Tribuj ABC के अंदर एक बंदू O इस्थित है जहाँ OA equal to OC equal to AB and angle ABC equal to 12X, angle OAC equal to 3X and angle OCB equal to 2X है X का मान find करना है. तो सबसे पहले हम diagram draw करेंगे तो diagram देखते हैं, I have already drawn that diagram and solution is also there so we'll look for diagram, diagram में दिया हुआ है, diagram में दिया हुआ है triangle ABC is there and OA equal to OC equal to AB, ये तीनों equal है, ये दिया हुआ है and और क्या दिया हुआ है, और दिया है, angle ABC दिया है, OAC दिया है, OCB दिया है तो हमें दिया है, ये angle 2X दिया है, ये angle 3X दिया है और ये overall angle 12X दिया है तो ये 3X है, तो ये भी 3X होगा, that is fine, but इसमें हमें कुछ fix नहीं पता है, इस वाले triangle में तो इसमें हम क्या करेंगे, इस वाले triangle में हमें बस इतना ही पता है कि this equal to this तो हम एक angle को इसमें theta assume करेंगे, तो ये angle भी theta होगा, क्योंकि this side equal to this side तो ये angle equal to ये angle, तो ये theta हमने assume किया, ये भी theta assume किया, तो ये वाला part होगा 180 minus 2 theta because sum of all angles in a triangle is 180 degree, so this part will be 180 minus 2 theta now what we'll do, we'll do is in triangle a, b, c, sum of all three angles is 180, that is 12x plus 180 minus 2 theta plus 3x plus 2x plus 3x equal to 180 तो solve करते हैं हम लोग, angle a plus b plus c equal to 180, तो angle a क्या दिया हुआ है, angle a हमारा दिया हुआ है angle a हमारा है, ये प्लस ये, तो angle a क्या हो जाएगा, angle a हो गया, 3x plus 180 minus 2 theta और angle b हो गया, 12x, angle c हो गया, 2x plus 3x equal to 5x, that is equal to 180 180 से 180 cancel out हो गया, तो हमारा क्या बच गया 12x plus 5x equal to 17x plus 3x equal to 20x, 20x और ये 2 theta को इस साट भजेंगे, तो 2 theta तो theta equal to 10x, यानि कि theta हमारा 10x पता चला, यानि कि theta और x में एक relation आया, theta equal to 10x, तो इस triangle में हम लोग देखते हैं theta equal to 10x, यानि कि ये 10x है, तो ये value 2x हो गया, यानि कि ये angle और ये angle equal हो गया, तो ये side और ये side भी equal हो गया, और पहले से दिया हुआ था कि ये साइड ये साइड ये साइड यानि कि ये चारो चीजें अब इक्वल हो गई अब हम ट्रेंगल ए ओ बी में देखते हैं यानि कि हम ये सब हटा देते हैं इधर हमें देखना ही नहीं है इधर हमें देखना ही नहीं है इस वाले triangle में दिया हुआ है कि ये तीनों side equal है तो फिर हमारा ये equilateral triangle बनेगा यानि कि ये equilateral triangle है तो this angle will be 60 degree theta would be 60 degree if theta equal to 60 degree तो theta equal to 10x equal to 60 degree theta equal to 60 degree 10x equal to 60 degree क्योंकि इदी लेशन हुने निकाला theta equal to 10x तो x would be 60 by 10 that is 6 degree this is our value of x 6 degree value of x is 6 that is our that is our final answer then what is first we look in question what is asked there x का value we have to find value of x that is b part 60 degree so मैं solution दिखा देता हूँ आप लोग note डाउन कर लेंगे this is our final solution ऐसा नहीं है कि यही एक solution है आप लोगों के पास कुछ दूसरा solution भी हो सकता है अगर कुछ कोई भी अच्छा solution है आपके पास तो आप खुद से solve करके हमें भेज भी सकते हैं now we will move for next question our next question is qt cube qt cube 2a plus 3 qt 2a into cosec square 2a divided by cosec cube 2a into cos 6a minus sin to the power 6a we have to find value for this expression ये question बहुत easy है बट मैं ये बताने के लिए इस question को solve कर रहा हूँ कि ऐसे में सबसे पहले ऐसा question जब भी आए तो हम option देखेंगे option single value है यानि कि option में A का कोई use ही नहीं है A का कुछ भी use नहीं है यानि कि A हम कुछ भी रखें option पर कोई फर्क नहीं पढ़ रहा है उसका option में use ही नहीं है तो A हम अपने से कुछ भी रख सकते है लेकिन इस बात का ध्यान रखेंगे कि value infinity नहीं होना चाहिए इस बात का ध्यान रखेंगे हम लोग A का value रखेंगे तो हम लोग 60-30 कुछ भी रख सकते हैं को कोई दिक्केत नहीं है तो ठीक है इसको कर लेंगे खुद से बस यहीं बात बताने के लिए मैंने यह question लिया था नो वील मूफ और नेक्स्ट क्वेस्टन हां और सॉल्व करके इस question का answer भी देना है answer मैं अभी नहीं दे रहा हूं मुझे पता answer बट अभी दे नहीं रहां को comment box मैं answer देना इसका this is our next question our question is if a plus b plus c equal to 6 a b c equal to minus 42 and a square b plus a b square plus b square c plus b c square plus a square c plus a c square equal to 48 then what is the value of a cube plus b cube plus c cube a plus b plus c equal to 6 d i a b c equal to minus 42 d i a हुआ है और a square b plus a b square plus b square c plus b c square plus a square c plus a c square equal to 48 दिया है तो हमें a q plus b q plus c q का value बताना है तो यह question हमने इसलिए दिया है क्योंकि जन्रली लोगों को यह वाला बात पता नहीं होता है इसलिए मैंने यह question लिया है हम इसमें कुछ main चीज नोट डाउन करेंगे इसमें नोट डाउन करना है ए प्लस बी प्लस c का whole square जो होता है यह सब को पता होता है ए प्लस बी यह square प्लस एक मिनट यह वैल्यू क्या होता है ए प्लस बी प्लस c टू दी whole square is a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ca a plus b plus c to the whole square equal to a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ca a value सब को पता होता है यह फिर भी नोट डाउन कर लेंगे जो पता नहीं होता है वो कौन सी बात है वो भी नोट डाउन करेंगे पता क्या नहीं होता है वो हम अब नोट करेंगे पता क्या नहीं होता है a plus b plus c to the whole square तो सबको पता होता है a plus b plus c to the whole cube सबको पता नहीं होता है नोट डाउन करेंगे हम लोग यह क्या होता है a plus b plus c to the whole cube equal to a cube plus b cube plus c cube plus 3 into a square b plus a b square plus b square c plus b square c plus b c square plus c square a plus c square plus 6 a b c this is our formula तो हम यह नोट डाउन करेंगे इसमें हमें question में value पूछा है हमें question में value पूछा है इस इसका a q plus b q plus c q का तो हमें यह दिया हुआ है a plus b plus c यह 3 के अंदर वाला पूरा पार्ट का value दिया हुआ है a b c का value दिया हुआ है तो बस substitute करना है और answer पाना है ठीक है तो विल मूव फॉर स्वाल्यूशन आवर स्वाल्यूशन इस विल लूप फॉर स्वाल्यूशन यहां हमारा स्वाल्यूशन है इस इस आवर फाइनल स्वाल्यूशन हमने यहां a plus b plus c 6 substitute किया तो इसका Q करने पे 216 आया इसका value find करना है यह value 48 दिया हुआ है यह value minus 42 दिया हुआ है solve करने पे answer हमारा 324 है हाँ एक चीज़ और इसमें क्या देखना है कि इसको पूरा subtract नहीं करना है इसमें option देखेंगे unit digit check करेंगे 6 plus 2 equal to 8 में से 4 गया तो 4 unit digit पे आना होगा तो option हमारे सामने होगा unit digit पे 4 देख लेते हैं दो option में है तो solve करेंगे अगर एक option में है तो solve नहीं करेंगे तो हमारा एक ही option में है तो यह हमारा टिक हो जाएगा वैसे कोई बड़ा चीज़ नहीं है यह बहुत छोटी चीज़ है तो यह solve कर लेंगे वैसा कोई दिक्कत नहीं है अबर नेक्स्ट क्वेस्टन इज यह क्वेस्टन अच्छा क्वेस्टन है यह important है इफ थीटा इक्वल टू 69 डिगरी देन half under root 1 plus sin theta plus 1 by 2 under root 1 minus sin theta is equal to यदि थीटा इक्वल टू 69 डिगरी है तो इस expression का value हमें बताना इस expression का value हो तो इसमें सबसे पहले हम एक बात note down करेंगे जो की important है यह बात है sin theta by 2 plus cos theta by 2 का whole square यानि की a plus b to the whole square तो a plus b to the whole square क्या होता है a square plus b square plus 2 a b तो हमें break करना है तो sin square theta by 2 plus cos square theta by 2 1 हो जाएगा plus 2 into sin theta by 2 into cos theta by 2 sin theta by 2 into cos theta by 2 यह हमारा हो गया 1 plus 2 sin theta into cos theta sin 2 theta यानि की 1 plus sin theta यानि की sin theta by 2 plus cos theta by 2 का whole square होता है 1 plus sin theta यह को note down करेंगे a square को दूसरे side ले जाएगे तो sin theta by 2 plus cos theta by 2 होगा under root 1 plus sin theta इसमें एक बात और भी जानना है वो बात क्या है कि value theta का अगर 0 से 45 degree तक होता है तो cos theta is greater than sin theta और theta का value 45 से 90 के बीच में होता है तो sin theta is greater than cos theta यह value बहुत important है यह आपको पता होना चाहिए अगर पता नहीं है तो अभी आप note कर लेंगे और 45 degree पे sin theta cos theta का value सेम होता है that is 1 by under root 2 अब हम इस question को solve कर सकते हैं यह पूरा conceptual question था है तो solve करते हैं हम लोग इसका solution देखते हैं हमने क्या किया है solution में this is our solution यहां तक तो हमने देखा हुआ इस वाले step तक यह हमने square किया और यह step देख लिया और यह step भी हमने देख लिया अब हम इसमें क्या करते हैं कि जिस तरह से under root 1 plus sin theta equal to यह value आया उसी तरह से sin theta by 2 minus cos theta by 2 का square करेंगा तो यह value भी आएगा ठीक है solve करते हैं but हमें यह बात पता है कि यह value कभी negative नहीं हो सकती है यह value जब भी होगा तो positive होगा तो यहां पे theta equal to दिया हुआ है 69 degree यानि कि sin 69 by 2 यानि कि 34 के approximate है 34.569 का आधा होता है यह sin 34.5 यानि कि 45 से कम है तो sin theta would be less than cos theta sin theta का value cos theta से कम होगा तो यह value overall negative दिया हुआ है यह value overall negative है बट यह बाला part कह रहा है कि negative नहीं हो सकता है यानि कि यहां पे यह हमारा part गलत लिखा हुआ है तो सही क्या होगा यहां पे यह बाला part minus होगा यह plus होगा इसका square भी तो same ही होता है ना a minus b to the whole square equal to b minus a to the whole square यह तो होता ही है तो अब हम इसको क्या करेंगे तो इसको under root 1 minus sin theta को sin theta by 2 minus cos theta by 2 ना लिखके इसको लिखेंगे cos theta by 2 minus sin theta by 2 क्योंकि value of cos theta is greater than sin theta value of cos theta by 2 is greater than value of sin theta by 2 where theta equal to 69 degree तो theta by 2 will be 34.5 that is less than 45 तो अब हम easily solve कर लेंगे इसको यह हमारा रहा solution तो under root 1 minus sin theta का value पता चल गया और under root 1 plus sin theta का value पता चल गया दोनों का value सब्सिचूट कर देंगे तो हमारा यह आ जाएगा और यह cancel out हो जाएगा cos theta by 2 answer यह बहुत conceptual question था तो हम इसे दो तीन बार देखेंगे आप और खुद से solve करने का प्रयास करेंगे तो solve होगा और समझ में भी आएगा now we'll move for next question our next question is 7 to the power 21 यह हमारा डिवाइड है यह क्या है डिवाइड है यह हमारा डिवाइड है प्लस दिख रहा है बट यह प्लस है यह डिवाइड है 7 to the power 21 divided by 7 to the power 19 divided by 7 to the power 70 and so on 7 to the power 1 तक है यह तो यह सीरीज का question है हम कैसे solve करेंगे अभी देखेंगे इसके लिए हमने पहले solution दिखाता हूँ आपको यह हमारा solution 7 by 21 को ऐसे ही छोड़ दिया और 7 to the power 19 7 to the power 17 को हमने denominator में लाया है तो denominator में आएगा तो यह multiply में होगा और multiply में बेस सेम होता है तो power add होता है तो 7 to the power 21 divided by 7 to the power 19 plus 17 plus 15 and so on ऐसे करके 1 तक जाएगा तो first we have to find sum for this series तो यह हमारा series है ap में है और ap को formula होता है sum of series का उसको note down करेंगे s equal to n by 2 into 2a plus n minus 1 into d where n equal to number of terms a equal to first term and d is difference between consecutive terms तो यहां पर हम formula लगा देंगे और number of term कैसे निकालेंगे माल लेता है सबसे पहले 1 था 3 था 5 था तो second term यह दो term है तो 3 plus 1 by 2 यह हमारा second term आ गया difference 1 हो तो ऐसे कर सकते हैं तो इसमें number of term कैसे निकालेंगे 19 plus 1 by 2 19 plus 1 by 2 यानि कि 20 by 2 यानि कि number of term equal to 10 अगर number of term आप ऐसे समझ में नहीं आ रहा है तो आप ऐसे भी निकाल सकते हैं number of term का ही formula आता TN equal to A plus N minus 1 into D ये भी नोट डाउन कर लिजिए AP का ही है arithmetic progression A is first term N is number of terms and D is difference between two consecutive terms तो ए हमारा यहां पे 19 ए हमारा यहां पे 1 है और D हमारा 2 है और TN मतलब last term this is last term that is 19 तो हमारा इन का value पता चल जाएगा तो यह न यहां पे भी हमारा 10 ही आएगा चाहे किसी मेथड से solve करें answer same ही आएगा तो solve करके यहां पे आगया 7 by 21 divided by 7 by 100 और division में power subtract होता है तो हो गया 1 by 7 to the power 79 that is our final answer now we will move for next question if you want to note down the solution you can note it down we are going for next question that is what is the unit digit of 4 to the power 1 into 4 to the power 2 plus 4 to the power 3 into 4 to the power 4 plus 4 to the power 5 into 4 to the power 6 plus and so on कहां तक जा रहा है 4 to the power 63 into 4 to the power 64 इस question में मैं क्या बताना चाहता हूं इस question में मैं यह बताना चाहता हूं कि 4 to the power अगर odd है तो इसका unit digit हमेशा 4 होता है और 4 to the power अगर even है तो unit digit हमेशा 6 होता है यह आप देख भी सकते हैं 4 to the power 1 equal to 4 4 to the power 2 equal to 16 4 to the power 3 equal to 64 आप example लेके चेक कर सकते हैं ठीक है और एक odd number और एक even number का sum हमेशा odd number ही होता है ठीक है अब हम इस question को easily solve कर सकते हैं तो यहां पर हमारे unit digit क्या आएगा power odd है तो unit digit 4 यहां पर power even है तो unit digit 6 power 3 है तो unit digit 4 पावर 4 है तो unit digit 6 यानि कि इस वाले पूरे टर्म का unit digit 4 आ रहा है unit digit 4 आ रहा है इसका भी unit digit 4 है ऐसे करके इसका भी unit digit 4 है अगर पता चल गया कि number of terms कितने हैं इसमें तो हम easily solve कर सकते हैं और यहां पर power 63 तक गया है last power तो 63 plus 1 by 2 that is our number of terms in this case that is 32 number of terms हमें पता चल गया 32 सबका 4 plus 4 plus 4 ऐसे जा रहा था और कितना term है 32 times है तो 4 into 32 that is 128 तो हमारा unit digit के आ गया 8 this is our answer तो 8 is our final answer हम लोग solution देख लेते हैं जिसको note करना जिनको note करना solution और note कर सकते हैं this is our final solution हमने यह नहीं कहा कि number 128 है हमने बस unit digit बताया answer 128 नहीं है इसका हमने बस unit digit calculate किया है answer calculate करना तो बहुत tough है तो now we are moving for next question this is our next question what is the area of the triangular region enclosed by the graph of the equation x plus y equal to 3 2x plus 5y equal to 12 and the x-axis किसी भी triangle का formation तभी होता है किसी भी triangle का formation होने के लिए हमें 3 lines जरूरत होता है 3 lines should be there then only a triangle can be formed area enclosed by 3 lines or 3 straight lines is called triangle तो हमारा 3 line यहां पर दिया हुआ है first line x plus y equal to 3 second line 2x plus 5 equal to 12 2x plus 5y equal to 12 and third line is x-axis that is nothing but y equal to 0 this is also a line तो इसका solution देखेंगे हम solution क्या है इसका इसका solution है यह this is our line x plus y equal to 3 and this is our line 2x plus 5y equal to 12 and this is our x-axis तो this is our triangle यह हमारा triangle है हमें इस triangle का area पता करना है x plus y equal to 3 तो यहां पर y का value 0 है तो x का value 3 होगा तो यह point है 3,0 similarly यह point है 6,0 हमें कैसे पता चला x-axis पर y का value 0 होता है और 2x plus 5 y equal to 12 वाले equation में हम लोग put करेंगे y equal to 0 तो x का value 6 आएगा तो यह point हमें पता चल गया 6,0 और triangle का area क्या होता है half into base into height तो base तो हमें पता चला गया base क्या है यह distance 3 से 6 का distance कितना होगा 3 unit यानि कि base में पता चल गया अब हमें height पता करना है तो height इस triangle का height यही तो होगा और यह point हमें कैसे पता चलेगा इन दोनों line का cross section point से तो इन दोनों line को solve करेंगे एक line दिया हुआ है यह और दूसरा line दिया हो x plus y equal to 6 तो 2x plus 2y equal to x plus y equal to 3 तो 2x plus 2y equal to 6 यह solve करके हमें y equal to 2 मिल गया अब हमें x equal to क्या होगा ये निकालने का जरूवत नहीं है निकालते हैं आप तो अच्छी बात है बट निकालने का जरूवत नहीं है क्यों क्योंकि हमें सिर्फ height चाहिए और height हमें कौन देता है height हमें y-axis देता है यानि कि y-axis देता है कहने का मतलब कि वहाँ पे y का coordinate जितना ह होगा वही तो हमारा height होगा तो y हमारा 2 आया तो height is 2 तो area of triangle half into base into height half into height क्या है height हमारा 2 है और base क्या है 6-3 3 है यहां से यहां का distance 3 तो यह cancel out हो गया तो हमारा 3 is the final answer note down करना है note down कर लेंगे next question हमारा है यह वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है तो हम अभी इसको solve नहीं कर रहा है वैसे तो target था 20 question करने का बट मैं कर वीडियो बनाता नहीं हूं बट आज ऐसे ही बस बना दिया तो अभी मेरा energy खतम हो रहा है तो अभी मैं वीडियो stop करता हूं और यह question solve करेंगे और comment box में डालेंगे और बाकी यह कौन सा question है यह सायद से 13th question है इसके बाद यह सारे questions है बहुत सारे questions है तो ऐसे बहुत सारे questions है तो आप इसका solution करके comment box में डालेंगे और next day हम solve करेंगे तो match करेंगे सही है या कैसा है और जैसा भी आपके पास इन सारे questions का अगर अच्छा solution है कोई पाट मेथड है तो आप हमें comment box में बता सकते है या personally send भी कर सकते है थैंक यू